हाई दोस्तों इस्टिचिंग क्लाच चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज में आपको मुताओं ही डेजाइनर स्लिव की कटिंग यान इस्टिचिंग कैसे करते हैं दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले इस सबस्क्राइब बटन पर किलिक करके मेरा चैनल सबस्क्राइब कर ले अब आप इस बैल पर किलिक करके इसे भी ओन कर ले जिससे जब भी में कोई नया वीडियो अपलोड करू तो आपको सबसे पहले मेरा मैसेज मिल जाएगा आज मैं आपको उताँगे थ्री पोड्ट स्लेट की कटिंग कैसे पड़ते हैं पुर्ती कट कर लिया है और जो बचा हूँए साइड का कपड़ा है इसमें से आपको डेजाइनर स्लेट ने बताँगे थ्री फोर्ट तो यह ड जैसे slip के लंबा ही है 17 इंच हमने ये 18 इंच लिया है 1 इंच एश्टा लिया है stitching margin के लिए अब इसका महर ही है 13.6.5 इंच डबल में और 1.5 इंच वारा इधर margin में चला जागा stitching में तो 7 इंच तक लियार में रहे है और हम 1.5 इंच एश्टा ले रहे है स्लाइब margin जैसे ये सूल्डर है सूल्डर से लेंके हम 11 इंच तक स्लीव लेंगे और यहां पर हमने निसान लगाया स्लीव से तो 3.5 इंच से हम यहां पर गुलाई देंगे जैसे हमने ये तैयार margin लिया है और जो एश्ट्रा है ये एश्ट्रा साइज है और ये करक्ट साइज है जैसे हम यहां ओपन है यहां पर हम डिजाइन देंगे तो हमको यहां पर यह जो कौनर है हमारा स्टिचिंग का यहां से हम इसमें उगुलाई देंगे जो यहां को पॉइंट है यहां से हम 2 इंच का इसमें उगुलाई देंगे तो हम 2 इंच पर क्रॉस में इस तरह से निसान लगाईने जैसे 2 इंच पर हमने निसान लगा लिया है और हमारा स्टेट कट है तो यहां से हम जैसा गुलाई देते जाएंगे हाफ इंच का, इस तरह से. जैसी यह किलोज है तो यहां से हम कट काते हैं. कट करने वाद जो हमको गुलाई देने हैं, इसको इस तरह से गुलाई देने हैं. यह गुलाई इस तरह से आएंगे. जैसे कि सिल्व है यह इस तरह से आएंगे. तो यहां पर हम पाइपन डालेंगे और सेम हम यह साइड में पाइपन डालेंगे. जैसे हमने सिल्व कट कर लेंगे और यह सलवार का कलो हता है, इसमें हम पाइपन डालेंगे इसके. तो इसको हम क्रॉस में कट करेंगे जैसे कि क्रॉस में कट किया हुआ है तो हम इसको इस तरह से डॉबल कर लेते हैं एक साथ लंबी पट्टी कट करेंगे जैसे ही पट्टी कट कर लिए भी इसको जॉइंट करेंगे तो हम इस तरह से क्रॉस में जॉइंट करेंगे जैसे के अब यह उल्टा से लिए पर निसान लगाती है तो इसको इस तरह से रखेंगे सीधा और जो यह मोहर ही है यहां से हम पाइपिन देना स्टार्ट करेंगे तो इसको हलके से खीचना है जो पाइपिन लगा रहे हैं और नीचे को कपड़े को एकदम दूज छोड़ना है जैसे इस तरह से कपड़ा इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे फोल्ड करने के बाद फिर इस तरह से यहां पा हम स्टिचिंग डालेंगे जैसे इपट्टी लगा लिया अब इसमें पाइपिन देंगे तो इसको इस तरह से पलट देंगे और इस तरह से हम स्मॉल पाइपिन लगाएंगे जैसे में वन साइड के इसलिम में इस तरह से पाइपिन देंगे अब यह दूसरा पाट है हम सेम इसमें भी पाइपिन देंगे दोनों साइड में हमने पाइपिन लगा लिए यह वन से लिप तैयार होगी है पाइपिन लगके अभी इसको जो जो इसको अभी ओपने इसको क्लोज करेंगे जैसे यह सोल्डर है यहां से हम बेंगर करेंगे यहां से हम 13.5 इंच पर पॉइंट देंगे उचे से पॉइंट दिया है और यह हमें 2 इंच और पट्टी लिए इसको डबल कल दिया और इसको भी यहां से इस तरह से इस्टिचिंग डालेंगे इसके उपर और बाद में हम यह स्लिम को भी सेम इसके उपर रखके अटेच करेंगे इसाल पाज़ बाद में यह पीस अटेच करती है आप दूसरा साइड भी इस सोल्टर से इस तरह से हम एकश्टिचिंग डालेंगे जैसे यह जोइंट है याप हम उसको लॉप कर लेंगा जैसे कि हमने इसको अटेच कर दिया तो यह इस तरह से आएगा जब हम पहनेंगे तो यह जो हमारा ओरेंज के लॉट अंदर से इस तरह से दिखेगा जैसे यहां पर भी हमको बटन लगाने है तो आप यहां पर जो इस्टिचिंग है यहां से स्टार्ट कर सकते हैं जैसे कि जॉइंट भी नहीं दिखेगा और इस तरह से आप चाहे तो फुल स्लिप में बटन लगा सकते हैं और चाहे अब थ्री बटन इस तरह से लगा सकते हैं यह से हमने वनसलिब तयार कर लिया है, इसी तरह हम दूसरा सिलिब भी तयार परेंगे अब जैसे इसकी तेडिनी आप हो, यहां से हमने जो पॉइंट दे दी है, पहला हिनिसा लगा दिया था जो स्लाइम आरजन के साथ में तो उसी पॉइंट पर में श्टिचिंग डालेंगे जैसे आपको सूल्डर पर कुर्ती में टैज करना है तो यह धिहान रखना है कि जो मारा यह सेंटर है यह सूल्डर के सेंटर बैना चाहिए कि आगे पीछे तो पूसे आएंगा इस तरह सेंटन इसे लिए तॉस के साया वी लुए गए की कि दोस्तों मुझे उम्ही नहीं है कि यह पेसंद आया होगा क्यों वीडियो को सेर कर केंगे चैनल संसक्राइब करें ठेंक जाए हुं झाल झाल झाल